हेलो एम्रीबन बेरी गुड मॉनिंग वाल अफ यू तो कैसे आप सभी आई होफ आप सभी स्टूडेंट ही ओंगे तो मैं आपका फिर से स्टूडेंट करता हूँ आपके अपने परिवाग कॉलेज अपडेट्स में देखें सैकिंड सेमिस्टर जो एसोल की स्टूडेंट है कल से टेलीग्राम पर और फेस्बूक चैनल पर यूट्यूब चैनल पर काफी ज्यादा मुझे कमेंट मिलें कि सर असाइमेंट बनाने कैसे है क्या क्या डीटेल डालनी है कैसे कैसे नियम फॉलो करने है तो इस वीडियो में सारा बताओंगा और एक हमारे स्क्राइबर है औ कुछ-कुछ बाते हैं तो आप सुननी पाएंगे पर कहिए कि सर आपने कैसे करना तो मैं कोजिस कर रहा हूं कि जितने भी कोसन है मैं इसी वीडियो में सॉल्व कर दू बनना अगर चाहे आप चाहो तो असाइमेंट के लिए ऐसाइमेंट कैसे बनाना अगर अलग सेपरेड को वह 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 बेशसे अले वह लिए कि कल तक का सुरी आज अले बेशना गलतका तब्दे नहीं आता तो समझेकर आपने एक्जामिशन फॉर्म सब्मिट नहीं किया और तब भी आपने उसमीट किया है सअगर सब सकत हैं तो यह उन्हीं की तरफ से एरर है क्योंकि एरर ठीक कर ले जाए क्योंकि कल भी कई सारे स्टूडेंट है जिनकी एडमी कार्ट सो नहीं होते भी बार में सो नहीं लगे तो आप स्टार्ट करते वीडियो देखिए आपको एफ और साइट की सीड का यूज करना एसाइमेंट के लिए चाहे वह ब्लैंक भी हो सकते है रूल भी हो सक्किए तो अभी मैं आपको डेमों के रूप में रूल सीड के ओपर दिखा रहा हूं तो आपका मन है पर साइट करना है सबसे पहले देखिए इस पर क्या-क्या लिखना वह मैं आपको बता घाता हूं सीड पर जैसे मैं आपको बता रहा हूं इसी तरीके से आपको लिखना है एकजाम रोल नमबर अधमी काड पर आगया होगा पेपर नेम पेपर नेम यानि उस सबजेक्ट कौन सा है पेपर कोट आपके एडमी कार्ड पर भी आपके कोशन पेपर के ऊपर भी है देख लेना डाल देना खीक है बागी मैं अब उजह पताने की जरूर नहीं है और एक बाद और ध्यान रखना नीचे पेज नंबर आपको डालना है जैसे पेज नंबर के आप्शन में दिखा रहा आपको पेज नंबर में आपको सीरियल वाइज लिगना है जैसे एक सब्जेक के दो कोशन आपको सौल्ट करने और हर कोशन के फ्रंट पेज पेज पे आपको डीटेल डाल दीए फिर बैक पे आपको क्या डालना वह तो मैं आभी आगे बताऊंगा तो हर कोशन के फ्रंट से चाहिए बुक से बाकि हम तो हम तो जल्दी आसवर प्रोवाइड कराएंगे आपको ठीक है तो आसवर आप लिखना स्टार्ट करोगे तीर से चार सीट में आप लेख लोगे तो इसके बार फिर दूसी सीट में फ्रंट पीट में आपको दुबारा डीटेल डालनी है और दुबारा सीरियल नंबर एक से दुबारा स्टार्ट करना है ठीक है यह पहले आप सुनिया पिर में आगे जाके और भी कुछ आपको इपॉर्टन बताऊंगा अब देखिए बैक सीट या नहीं फ्रंट का मैंने आपको बता रही है बैक सीट पर क्या क्या इंफोर्मेशन इसके अलाबा ना तो आपको अपना मुवाइल नंबर डालना है ना अपनी गल्फेंड वगरा का मुवाइल नंबर डालना है ना इमेल डालनी है ना कोई धार्मिक चिन बनाना है जैसे कि 786 ओम नमसिवाय राम यह कुछ नहीं लिगना है वेपर में यह हरकते बच्चे वा जो कि आपने भी की होगी जब आप नगन निगम में पढ़ते होंगे या प्राइमरी स्कूलों में तो उसमें कई स्टूडन क्या करते थे कि सीड पे लाइन पे खेंचके वो इजा अधर धार्मिक चिन डाल देते थे तो ऐसे वह ने साब बोल रखा अगर ऐसा कोई भी तो उसी समय उसका जो असाइमेंट है और रिजेक्ट कर दिया जाएगा ठीक है आपको जो जो मैं डीटेल बता रहा हूं इसके अलावा आपको कोई भी एक्स्टा डीटेल फिलप नहीं करनी है उस्यार बनने की जरूरत नहीं है ठीक है अगर आपके मन में यह बात आ रही ह हो कि फिर आप बाद में कोई सर्मा तो लिखना बूल गया अशन में नाम लिखना भूल गया अब ऐसा थोड़ी होता है कि जब आप असाइम्मेंट बना रहे हो तो आप आराम से बनाईए काफी लंबा टाइम है ठीक है पांस से छेया दिन का को टाइम डे रखा है तो आज एक बात और में आपको बता दूं कि कोई बच्चा कोई भी स्टूडेंट अगर हम आसा जोड़ा हुआ है तो यह जो मैंने फॉर्मेट बता है यह ऑफिसली फॉर्मेट है इसके अलावा आपको कोई भी सीट पर कोई भी डेकोरेट्स नहीं करनी है और जो सीट आती है ना को दो रुपे या तीन रुपे की आती है मोटी जिस पर फून पत्नियां बनी रहती फ्लॉवर या लीब बने रहते वह सीट आपको नहीं यूज करनी है एफ और साइच की ब्लैंक या रूल दोनों में से कोई भी आप यूज करोगे सामने और पीछे लिख सकते हो फ्रंट की एक बात और में आपको बता देता ह Drink कि जब भी आप यूब यूखो लिखो तो पॉइंट वाइज लिखो की यूज करो यूज अ one बनानें क्योंकि assignment का मनला भी होता है खुद मत बनाना वला assignment घर के लिए दिया जाता है कि student खुद बनाए तो इसलिए कोसिज की जिए पॉइंट वाइज लेखना और जो नियम है जो इनके बता रखा है उनको जरूर फॉलो करें अगर किसी भी student ने भी तक guideline नहीं पड़ी है तो जाके मेरी पिछली वीडियो देख रहे है guideline वाली तो उसमें मैं आपको सारा मैंने introduction दे रखा किस तरीके से आपको फॉलो करना है और बाकी तो मैं इस वीडियो में बता रहा हूं ठीक है अब हाँ एक बात और अब भी कोई डाउट है आपके मन में कि सर ऐसा कैसे होगा यह क्या होगा क्या लिखेंगे तो मैं बारवा कह रहा हूं कोई हवा वाली चीज नहीं है सिंप्लिए आपको डीटेल डालके नीचे से targeting डालकर आपको स्टार्ट करे बना के तैयार की चेह और असाइमेंट को जो जो मैंने आपको टीटेल बताई वह फिर की PDF स्कैन करनों है सकन करने के लिए मैं बिडियो बना दूंगा कि सकन कैसे करना बैसिकली मैंने बिडियो पहले बना दी है वह आप देख लेना मेरे चैनली भी पढ़ी होगी बाकी एक को सिस्कर रहा हूं मैं दोबारा दुझा बैसे ज़रूर नहीं रड़ेगी बनाने की तो ठीक है मैं आप कम कोमेंट पढ़े जाते पर रीपलाई लेट मिलता है और हमार टेलेगाम चैनल जॉइन करना ना भूलना तुक उसी पर है अगर आंस पर सेर होंगे तो उसी पर होंगे और यूट्यूब चैनल पर तो होने ही होने तो आज के लिए वसे नहीं ठाइंक्यू सो मच